एक भाई का सवाल है कि मैं बहुत low confidence फील करता हूँ, क्या करना चाहिए इस सिचुएशन में?
आप स्कूल और कॉलेज अगर गए हो तो आपने एक तजर्बा ज़रूर किया होगा कि कोई ना कोई क्लास में एक स्टूडेंट, एक लड़का होता ज़रूर है आम तौर पर, जो बहुत डरा सा सहमा सा होता है, है ना। उसकी कैफियत बता रही होती, बॉडी लैंग्वेज बता रही होती कि आपने से कुछ पूछा, he'll be like what are you asking me. मेरे अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुम आलिया तरबियत फरमाते हैं कि किसी की इस्लाह करनी हो तो सैंडविच फार्मूला इस्तेमाल किया जाए।
एक सवाल ये भी है जीशान भाई कि मेरे घर वाले मुझसे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हैं, ये कर ले तू, ऐसा हो जाएगा, मतलब बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन होने की वजह से अब मैं ये कंफ्यूज हो जाता हूँ कि घर वालों को कैसे खुश रखूँ। बाज़ औक़ात होता क्या है कि मतलब इतना ज़्यादा आदमी प्रेशराइज हो जाता है कि सुसाइड तक के जो है ना अटेम्प्ट्स करता है, मतलब भरे पड़े हैं और कई सारे तो इतने ज़्यादा स्ट्रेस ले लेते हैं और फिर मतलब नई नई चीज़ें होने लगती हैं और फिर वो जो करना भी है ना वो भी नहीं कर पाते हैं।
कितने वाक़यात हैं ना, बिल्कुल।
बचपन में या बंदा बड़ा हो तो इसमें क्या पेरेंट्स का रोल होता है इनके confidence को बूस्टअप करने में या लो करने में, इनका क्या किरदार होता है और असल में होना क्या चाहिए?
To go for a medical field, that's not right. Probably what happens is you'll make him uh, mango out of watermelon.
कैसे हैं ईशान भाई?
कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है।
आइए जी।
तो I'll just ask you to make sure कि जो उसकी skills हैं, skill set हैं, let him flow, let him do things in a very mature way, है ना। बहरहाल मैं आपसे कुछ देर में बात करता हूँ, अभी कहीं मैं कुछ काम से हूँ, इंशाअल्लाह I'll get back to you, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
कैसे हैं ईशान भाई, खैरियत से हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं आफ्ताब साहब?
अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह, दुआएं आपकी।
माशाअल्लाह,
कैसा चल रहा है?
अल्हम्दुलिल्लाह, मदीना मदीना।
सब मज़े में। आ, फिर से हाजिर है youth टॉक में और इस बार जो है काफ़ी सारे क्वेश्चंस आए थे तो इसमें से हमने सोचा कि इसको टॉपिक वाइज करते हैं।
हम्म
कई लोगों के सवाल हैं इसमें और low confidence का एक टॉपिक बना है, तो शुरू करते हैं।
हम्म जी बिल्कुल।
ओके, एक मिनट दीजिएगा। हम्म, एक भाई का सवाल है कि मैं बहुत low confidence फील करता हूँ और होता भी है कि आप देखेंगे कि यंगस्टर इंटरव्यू के लिए जाता है या फिर ऑफिस में कोई ऐसा शख्स होता है कि उससे अगर अचानक से कोई सवाल पूछ लिया जाए ना, भले ही उसको उसका जवाब मालूम है लेकिन वो इतना घबरा सा जाता है और confidence इतना लो हो जाता है कि वो जवाब ही नहीं दे पाता है।
हम्म हम्म
क्या करना चाहिए इस सिचुएशन में?
low self esteem या यूं कह लें low confidence, self confidence, low self confidence is a right terminology for this.
हम्म, Okay,
आमतौर पर इसकी शुरुआत जो है ना, अगर आप देखें तो बचपन से हो जाती है।
सही।
और आप स्कूल और कॉलेज अगर गए हो तो आपने एक तजर्बा ज़रूर किया होगा कि कोई ना कोई क्लास में एक स्टूडेंट, एक लड़का होता ज़रूर है आम तौर पर, जो बहुत डरा सा सहमा सा होता है, है ना। उसकी कैफियत बता रही होती, बॉडी लैंग्वेज बता रही होती कि आपने से कुछ पूछा, he'll be like what are you asking me.
इसकी आमतौर पर वजहें बहुत सारी हो सकती हैं, लेकिन एक बहुत बड़ी वजह होती है कि पेरेंट्स और टीचर्स बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो जाते हैं।
हम्म, सही कहा आपने। हर छोटी छोटी बात पर बाज़ औक़ात क्रिटिसाइज़ करते हैं, डांटते हैं, इससे भी बहुत confidence उसका डाउन हो जाता है।
ऐसा ही है, आप सही कह रहे हैं, क्रिटिसाइज भी है, और मैं यहाँ क्रिटिकल होने से जो मुराद मेरी है उसको थोड़ा और डिटेल डिस्कशन अगर मैं करूँ तो होता ये है कि कई बार ना बच्चे की छोटी-छोटी कामयाबियों को भी पेरेंट्स और टीचर नज़रअंदाज कर देते हैं और अपनी एक्सपेक्टेशंस को उसके कंधे पर रख देते हैं।
हम्म।
फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम के रिजल्ट आए, parents were expecting somewhere around 90%, student ले गया 70%। अब अब्बा क्रिटिकल हो गए, what is this, is this for what I am paying in your school? Teacher ये क्या कर रहे हो, you are good for nothing, you can't do anything. तो this is not the way. मेरा ख्याल है मैं अपनी बात कुछ पहुंचा पा रहा हूं आप तक।
जी जी, समझ में आ रहा है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
असल में होता क्या है बापू के कई बार बच्चे की छोटी कामयाबियां जो होती हैं उस पर पीठ थपक देना उस बच्चे को बड़ी कामयाबी के लिए तैयार कर रहा होता है।
सही है।
फॉर एग्जाम्पल, आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि आपका बच्चा, आपकी बच्ची 90% लाए, he got 70% in his results.
हम्म।
तो तरीका ये नहीं है कि उसको बिल्कुल दबा दिया जाए, ये क्या करके आए हो, ये गलत है, तुम्हें 90 लाना था। तरीका ये है कि उसे जो चीज़ पसंद है पहले उसे दो। If you want 90% you need to give him chocolates if he likes that.
वाह।
उसको वो चीज़ दो जो उसे पसंद है शरीयत के दायरे में। फिर उसके बाद बैठो, देखो बेटा ऐसा है कि मैं आपके लिए चाहता हूं कि 90% आए। अच्छा, होता क्या है उमन आफ्ताब बापू कि अगर पेरेंट्स को ये कहा जाए ना कि यार इतनी डांट डपट क्यों कर रहे हो, this is not the right way, तो कहते हैं देखो जनाब मैं अपने बच्चे के भले के लिए कर रहा हूं।
हम्म।
ऐसा देखा होगा आपने, तजर्बा किया है कभी?
बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है।
अच्छा, अब मेरा इसमें अगर आप कमेंट लेना तो मैं कहता हूं नहीं नहीं, आप फिक्रमंद तो हैं लेकिन your approach is not right. अच्छा हाँ, तरीका गलत है।
तरीका गलत है।
अच्छा, इसमें टीचर का भी कई बार रोल होता है। बच्चा गया, he is trying to solve the question, board पे टीचर ने लिख दिया क्वेश्चन, सॉल्व करो, वो कर रहा है बेचारा, he is not able to do this. वहां पर यूं कमेंट करना, you good for nothing, you can't do anything, you are going to fail, you are not going to be a successful person in your life. अब क्या होता है, वो एक स्ट्राइक करता माइंड में, एक साइकी डेवलप होना शुरू हो जाती है कि यार I am good for nothing, अब्बा भी यही बोल रहे हैं, टीचर भी यही बोल रहे हैं, बहन भी यही बोल रही थी, बड़ा भाई भी यही बोल रहा था, तो क्या है मेरी वर्थ ही नहीं है, तो चलो कुछ अनवर्दी करते हैं लाइफ में, है ना, जो जिसकी वर्थ ही नहीं है,
हाँ, वो अपने अंदर वो ऐसा डेवलप कर लेता है कि मैं कुछ कर ही नहीं सकता हूँ
नहीं कर सकता। अब वो एक गलत ट्रैक इख्तियार करना शुरू कर देता है।
की तरफ कर लेता है। सही,
मैं ये कहूँगा ना, यहाँ पर जो टीचर्स मुझे सुन रहे हैं कि अगर रिपोर्ट कार्ड में बच्चे के कभी नंबर कम वम आ जाए ना, तो एक रिपोर्ट कार्ड टीचर का भी बनाना चाहिए कि अगर नंबर कम आए तो तुमने साल भर क्या किया।
क्या बात है।
मैं ये नहीं कहता कि टीचर ने परफॉर्म नहीं किया, बट आपको ऐसा लग रहा है कि इसके नंबर कम आए, क्या आपने वन ऑन वन बैठकर उससे बात की कि वेयर are you lacking बेटा, कहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है।
सही।
ये एक बहुत बड़ा फुकदान हमारी सोसाइटी में है कि हम कमज़ोरियों को बहुत तेज़ी से पकड़ते हैं और अच्छाइयों की हौसला अफजाई छोड़ देते हैं। मेरे अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुम आलिया तरबियत फरमाते हैं कि किसी की इस्लाह करनी हो तो सैंडविच फार्मूला इस्तेमाल किया जाए।
अच्छा, सैंडविच फार्मूला।
खाया कभी आपने सैंडविच?
जी जी, खाया बिल्कुल खाया।
क्या होता है आफ्ताब बापू उसके अंदर?
कई सारी लेयर्स होती हैं चीज़ों की।
तीन लेयर होती है मेरा ख्याल है, एक ब्रेड, ऊपर ब्रेड वाली, बीच में veggies and then again सॉस, फिर वेजीज होती, फिर आपकी ब्रेड होती।
हम्म। ब्रेड वाली, hmm, sauce वगैरह, फिर वेजीज, ब्रेड होती है।
मतलब मैं ब्रॉडली अगर बोलूँ तो three layers, first is bread, then veggies and then your bread.
okay. हम्म।
अमीर अहले सुन्नत कहते हैं कि ब्रेड को ये समझो हौसला अफजाई है and Veggies are points जिस पे आपको इस्लाह करनी है।
okay.
मान लो कि बच्चा परफॉर्म नहीं कर पा रहा, तो सबसे पहले ब्रेड रखोगे, यानी हौसला अफजाई, माशाअल्लाह बेटा you have did this, तुमने ये किया, तुम्हारे हैंडराइटिंग कितनी अच्छी है, तुम्हारे बुक का कवर बड़ा अच्छा है।
हम्म।
अमीर अहले सुन्नत कहते हैं जायज़ तारीफ कुछ ना कुछ तो होगी ना, उसकी दो चार छह जायज़ तारीफें करो।
सही है।
फिर आओ बेटा अगर ये यूं करते ना तो और अच्छा होता। अब वेजीज डाली, नमक वमक लगाया, अब उसके बाद फिर ब्रेड लगाओ, लेकिन माशाअल्लाह तुमने ये बहुत अच्छा किया। वो अब सातवें आसमान पे उड़ने से कौन रोक सकता है।
क्या बात है, वाह।
तो low self esteem और यूं कह ले कि low confidence का एक बहुत बड़ा रोल बचपन से शुरू हो जाता है, और उसमें बहुत बड़ा रोल ये दो अफराद, पेरेंट्स एंड their teachers, ये प्ले करते
सही। इसमें पॉजिटिविटी भी जो है ना कि बच्चे को पॉजिटिव माइंडसेट की तरफ लेके जाना, जो आपने अमीर अहले सुन्नत का ये एग्जांपल दिया कि आप किस तरीके से कर रहे हैं, तो पहले उसको पॉजिटिव चीज़ को ऊपर लेके आए और इसमें कुछ चीज़ों की कमी है, इसको आप दूर कर लेंगे तो आप और बेमिसाल हो जाएंगे।
हैं। प्रॉब्लम यही है कि पॉजिटिविटीज पर कलाम कौन करता है। मक्खी कभी भिनभिनाती हो अगर किसी इंसान के जिस्म पर तो फोड़े पर बैठती है, खुशबूदार जगह पर नहीं बैठती है।
सही।
आप इधर लगा दो मक्खी नहीं आएगी, आप फोड़ा हो मक्खी आ जाएगी।
गंदी जगह पे बैठे
तो नेगेटिविटीज ये इंसान को तबाही करती हैं, और कई बार low self esteem या low self confidence का एक बहुत बड़ा सबब होता है नेगेटिव थॉट्स का आना, और उसका एक बहुत बड़ा जो असर इंसान के जिस्म पर और माइंड पर क्रिएट करता है वो नेगेटिव अफराद का मौजूद होना।
ऐसे ही है। हम्म। हम्म।
फॉर एग्जाम्पल, आप बाइक चलाना सीख रहे हो या बच्चा बाइक चलाना सीख रहा है, चार आदमी आकर बोल दें you can't do this, वो अगली बार गियर लगाते हुए डरेगा,
सही। ये तो होता है।
भाई घबराहट हो गई ना, मैं नहीं कर पा रहा, मैं नहीं कर पा रहा। मैं अपना तजर्बा बताता हूँ। मैंने जिंदगी का पहला दर्स दिया था 17 फरवरी 2009 को। फर्स्ट दर्स, दर्स क्या होता है कि मस्जिद के बाहर खड़े होकर देते हैं, और वेरी यंग एज, मतलब I remember I was in ninth और tenth standard somewhere around that.
अच्छा।
उस अच्छा मैंने दर्स दिया ना किताब खोलकर, आफ्ताब भाई मेरा हाथ वाथ कांप रहा था, मैं आपको बता रहा हूँ, चार लाइनें रट कर आया था फैजान सुन्नत की और वही रटी हुई लाइन बोले जा रहा था मैं।
सही। हम्म।
मुझे ये भी नहीं पता, मैं सुन था ना, मेरा पैर वैर काँप रहे।
मैं क्या बोल रहा हूँ मुझे पता नहीं।
आहा। अच्छा, अब मैं आपको बताऊं पॉजिटिविटी का कितना बड़ा इंपैक्ट पड़ता है। मैं बार बार इस बात को सोचता हूं ना तो मुझे ऐसा लगता है वो एक दर्स ने मेरी जिंदगी में बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट लाया। क्यों? मैं वहां हाथ वाथ तो कांप रहा था, दुआ भी करवा ली, सब करवा ली। अब जिसने मुझे इजाजत दी थी, जिम्मेदारी दी थी ना कि तुम्हें दर्स देनी है, जैसी दर्स खत्म हुआ आके गले लगाकर मुझे उठा लिया उसने, क्या परफॉर्म किया है। अच्छा, उस एज में ना मुझे यूं लगा वाकई में बहुत अच्छा परफॉर्म कर गया मैं। अब जब एक मेच्योरिटी पर आने के बाद ऐसा लगा अगर उस दिन उस बंदे ने पीठ नहीं थपथपाई होती, उस दिन उसने मुझे नहीं उठाया होता, नेगेटिव थॉट दे देता ना, यार you are good for nothing, चार दिन से रटा रहा हूँ चार line, you can't do anything, तो क्या होता कि मैं बैठ जाता।
थपाई होती है तो सही है।
अगली बार फैजान सुन्नत हाथ में लेते टाइम पसीना आता कि यार मैं कर ही नहीं पा रहा हूँ।
सही है।
उस दिन मेरी जायज़ तारीफ की ना उन्होंने, इसलिए मैं फिर आगे बढ़ता चला गया, बयान करता चला गया, नाते आज भी कर नहीं पाता हूँ, लेकिन ये कि अल्लाह पाक ने जो तौफीक दी है,
उनका नंबर मिलेगा क्या?
हाँ
उनका नंबर मिलेगा? क्योंकि उनका मैं शुक्रिया अदा करूं कि अगर उन्होंने आपकी हौसला अफजाई ना की होती ना तो आज शायद आप यहाँ ना होते।
आपकी निगाहों का कमाल है।
ये मुर्शिद की निगाहों का कमाल है वाकई। और ये सारी चीज़ें ज़ाहिर सी बात है कि पहला कदम उठाना ही पड़ता है, और ज़रूरी नहीं कि पहला कदम जो है ना बिल्कुल सही हो, डगमगा भी सकता है, गिर भी सकता है बंदा, लेकिन वहाँ पे संभालने वाला अगर मिल जाए और उसको हाथ पकड़ के खड़ा कर दें तो फिर उसके लिए राहें जो है ना हमवार हो जाती हैं।
हम्म हम्म तरीका यही है कि आप, हाँ तरीका यही है, कोई आपके पास आया और आपसे गुफ्तगू करना, आपकी गुफ्तगू में कहीं पर भी ऐसी कोई थॉट डिलीवर नहीं होनी चाहिए जो उसकी confidence को डाउन कर दे, है ना।
बिल्कुल सही फरमाया आपने। ओके,
अच्छा, मेरा आरिफ बापू के साथ भी एक्सपीरियंस इस तरह का कुछ रहा है कि कई बार ये देखा है कि आप उस तरह के सवालात करने से बचते हैं जिससे ऐसा एहसास होता है कि सामने वाले को शर्मिंदगी हो सकती है।
बिल्कुल सही कहा आपने।
हम्म,
मैंने भी मतलब ये चीज़ महसूस करी और कई बार पाया है कि रुकन शुरा बिल्कुल किसी को शर्मिंदा नहीं होने देते हैं, हौसला अफजाई करते हैं सामने।
है ना, हाँ सही है, हाँ, यानी सामने वाले को जिस क्वेश्चन से डर है कि I can not answer this question, वो मैंने देखा है आरिफ बापू नहीं करते हैं।
हम्म,
अगर आप मान लो फॉर एग्जाम्पल आपके पास मोबाइल नहीं है और आपको डर है कि कोई पूछे नहीं कि मेरे पास मोबाइल है कि नहीं, एक एग्जाम्पल ले लें मैंने ब्रॉडली, तो आरिफ बापू को मैंने देखा वो कभी नहीं पूछेंगे तुम्हारे पास मोबाइल है क्या, सामने वाले को शर्मिंदा होने से बचाते हैं।
सही, बचाते हैं। अच्छा ये बताएं कि ये जो low confidence है ये बचपन से ही डेवलप होता है, उसके बाद पर्सनालिटी का हिस्सा बन जाता है, या कुछ बड़े में भी ऐसा होता है?
देखिए उमूमन तो इसकी शुरुआत बचपन से होती है, लेकिन कई लोगों को ये भी आपने तजर्बा किया होगा I am sure कि जो बचपन में बहुत कॉन्फिडेंट थे, लेकिन जैसे जैसे एज बढ़ी तो उनका confidence डाउन होता चला गया।
हम्म, अच्छा।
In terms of confidence I am talking about, again I am not coming on results.
hmm.
तो confidence अच्छा था, स्टेज पर बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा था, self confidence भी बढ़िया था, but after couple of years age बढ़ी और उसका confidence धीरे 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 ग्राफ जो गिरता चला गया।
कभी कभी ऐसा होता है कि बच्चा तो बड़ा अच्छा था पढ़ाई में, लेकिन फिर उसका कैरियर कुछ और होता है, फिर आगे कुछ कर ही नहीं पा रहा होता है। ऐसा भी होता है कि ये तो क्या था और क्या हो गया।
हाँ खैर इसमें तो बहुत सारे फैक्टर्स हो सकते हैं।
ओके।
जैसे अब जैसे एक तो बचपन वाले बहुत सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी, लेकिन अगर आप इसको देख लें, इस वाले फ्रेम को देख लें कि कोई बचपन में बहुत कॉन्फिडेंट था, लेकिन फिर जैसे जैसे जवान होता गया, एज बढ़ती गई उसकी, तो उसका जो confidence लेवल था वो कम होता गया।
हम्म।
इसके भी बहुत सारे असबाब हैं, और एक उसमें से सबब जो हमने डिस्कस किया नेगेटिव थॉट्स का होना।
हम्म।
अच्छा, होता क्या है, इंसान अपने आप से जब नेगेटिव बातें करता है ना, एक तो क्या है दूसरा आदमी नेगेटिव बात कर रहा, you are talking negative to me, तो ये एक अलग फैक्टर है, और एक फैक्टर इंसान खुद से भी नेगेटिव बात करता है।
हम्म। अच्छा।
हाँ, अब जैसे मैं इंटरव्यू के लिए कोई गया है, वो देख रहा है आठ दस पंद्रह लोग बैठे हुए हैं, एक पोजीशन के लिए इंटरव्यू चल रहा है, सीवी लेकर बैठा हुआ है, वो देख रहा है कि यार इसके बैठने का हाव भाव बड़ा ज़बरदस्त है, इसकी पर्सनालिटी भी ज़बरदस्त है, is talking very well, communication is out class, tremendous.
हम्म।
वो सब देखने के बाद में, इन लोगों के तजर्बात देखने के बाद में, मुंडी इधर उधर घुमाने के बाद खुद से बात करता है, यार मैं कहाँ सेलेक्ट होने वाला हूँ, I am not comfortable being here, because ये लोगों में से कोई सेलेक्ट हो जाए मुझे तो भाव ही नहीं मिलना है। वो उठता है चले जाता है, मैं कोई छोटी कंपनी में अप्लाई करूँगा। कई बार अप्लाई नहीं कर रहा होता है कि I am कहाँ, मैं फिट ही नहीं हो रहा हूँ, मैं फिट ही नहीं हो रहा हूँ।
अच्छा।
When you will start you will see the way, जब आप शुरू करोगे तो रास्ते दिखेंगे।
हम्म।
वो बंदा क्या करता है, वो उस चीज़ को फेस नहीं करने में कंफर्टेबल है अब, क्योंकि बात वो खुद से नेगेटिव कर रहा है, अपने आप से पॉजिटिव बात, गेटिंग my point और नॉट, अपने आप से पॉजिटिव बात करे ना आफ्ताब भाई।
हाँ, समझ रहा हूँ।
और यही हमारा इस्लाम भी सिखाता है कि अल्लाह पर भरोसा जो है ना, बिलीफ सिस्टम जो है ना, उस बिलीफ सिस्टम का जो कॉन्सेप्ट है ना वो पॉजिटिव ही है।
सही। हम्म। सही।
Yes I will do this because I believe Allah. उनके पास एक्सपीरियंसेस हैं, no worries, I believe the mercy of Allah, है ना।
सही है। तो मतलब एक ये भी है कि low confidence में नेगेटिव थॉट्स या थॉट्स का भी बहुत रोल होता है।
बहुत बड़ा, बहुत बड़ा, बहुत बड़ा रोल होता है। यानी
यानी जैसा आप सोचेंगे वैसा आप बनेंगे।
हाँ ऐसे ही है ना, आपका एनवायरनमेंट वैसा बनता चले जाएगा। आप फील करो आपको बुखार हो, सुबह से शाम तक ध्यान करो कि आपको बुखार है, बुखार हो जाएगा।
दो चार लोग बोल लेना कि तबीयत सही नहीं लगी, थोड़ा सा सही भी हो तो तबीयत ख़राब लगने लगती है।
हाँ, वो हमारे एक बड़े हैं, हमारे एक बुजुर्ग हैं, वो कहते थे कि किसी को यूं देखकर बोले, अरे यार आंखें पीली पीली लग रही हैं तुम्हारी।
अब जो है ना, अगर वो आईने में जाकर देख ले और खुद से बोल दे कि यार वाकई आंखें पीली हैं, पीलिया हो जाएगा उसको।
पीली हो जाए।
तो this is how thing works, you know, your brain is very complex, और वो आप जिस तरह उसको यूज करते हो ना, it creates environment. Law of attraction एक अलग डिबेट है लॉ ऑफ अट्रैक्शन की, but things actually get attracted as you think.
सही सही सही। अपने अपने माहौल को जैसा सोच समझ के करेंगे बस वो हमारे लिए वैसा होगा। हम उसको एंटी समझेंगे तो फिर कुछ भी नहीं कर पाएंगे, और ऐसा सोचेंगे कि ये हमारे साथ चल सकता है, हमारा जैसा माहौल बना हुआ है, हम जैसा चाहते हैं वैसा है, तो सब चीज़ें आसान हो जाती हैं।
ऐसा ही, ऐसा ही हो जाता है। एक जुमला जो है ना, ये इसने मुझे बहुत सहारा दिया है, when you will start you will see the way. शुरू करो ना, स्टार्ट डूइंग that.
हम्म।
पहले तो बात तो करो सही से अपने आप से, अपने आप पर थोड़ा रहम कर लो, confidence दुरुस्त हो जाएगा।
सही,
हम बंदा अपने आप से अपने आप पर ही रहम नहीं कर रहा होता है। मैं तो वेस्ट ऑफ टाइम हूँ, I am waste of energy, I can't do anything. भैया कौन बोल रहा है? तुम्हें तुम्हारे उस रब ने पैदा किया है तो तुमसे सत्तर गुना ज्यादा उसकी रहमत तुमसे मोहब्बत करती है, तो आपकी वर्थ नहीं?
क्या बात है, वाह, बिल्कुल है,
अगर आपके दिल में इश्क मुस्तफ़ा है, you are worth it, है नहीं?
बिल्कुल।
किस चीज को आप अनवर्दी कर रहे हैं या कह रहे हैं कि वेस्ट ऑफ टाइम है? low self confidence क्यों हो रहा है? हैं?
हम्म।
low self confidence नहीं होना चाहिए कि वो है ना, हमारे रहनुमा बहुत अजीम है, इंशाअल्लाह दुनिया और आखिरत में पार हो जाएंगे।
सही, इंशाअल्लाह। एक सवाल ये भी है जीशान भाई कि मेरे घर वाले मुझसे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हैं कि ये कर ले तू, ऐसा हो जाएगा, ये कोर्स कर लो, ये फला जगह जॉब लग जाएगी।
हम्म
मतलब बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन होने की वजह से अब मैं ये कंफ्यूज हो जाता हूँ कि घर वालों को कैसे खुश रखूँ,
एक्चुअली ये प्रॉब्लम जो है ना, ये बहुत बड़ी पॉपुलेशन की है। अच्छा, बिलखुसूस अगर मैं बोलूँ तो जो नौजवान हैं, मिडिल क्लास नौजवान, बीइंग वेरी प्रिसाइज, जो मिडिल क्लास बॉय है ना, वो टूट जाता है इसमें। क्योंकि वो क्या करता है, एक तो फाइट कर रहा होता है कि मुझे घर वालों की एक्सपेक्टेशंस पर खरा उतरना है, at the same time I have to make sure कि मैं अपनी मिडिल क्लास वाली जो लाइन है उस बर्थ को चेंज करूं, क्लास अच्छा कर लूं, तो एक अलग फाइट है।
चेंज कर दूँ।
फिर क्या होता है, आदमी ना लड़ते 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 उसका एक ही मोटिव बन जाता लाइफ का कि in any case, in any condition, in any circumstances, I want to make my parents feel proud of me.
हम्म।
अब क्या होता है, वो पूरी ताकत लगा देता है और अल्टीमेटली कई बार क्या होता है, उस रीच तक नहीं पहुंच पाता।
हम्म।
तो वो कोलैप्स करता है। वहां पर self confidence उसका ऐसा ठक करके गिरता है कि there is no if no but out of it. तो प्रॉब्लम ये है कि एज एन इंडिविजुअल मैं उसको मशवरा दूंगा कि यार try to keep your expectations very moderate. Moderate क्यों कहता हूँ? इस्लाम हमें दरमियाना रवी इख्तियार करने का हुक्म देता है।
सही। हाँ, अपने रिसोर्सेज को भी तो देखें हम क्या कर सकते हैं।
रिसोर्सेज भी देखे, बहुत सारे फैक्टर्स हैं ना उसमें, अपनी कंडीशन, मौजूदा कंडीशन को देखे।
हम्म।
अब तुम भैया तुम्हारे पास ग्राउंड नहीं है, जगह नहीं है, तुम बोलते हो मैं इक्कीस माले की बिल्डिंग बनाऊंगा, अब दो महीने में बनाऊंगा।
हम्म।
How is it possible भाई? आपके पास you don't have base and you are talking about twenty one floors, ये कैसे हो सकता है?
हो ही नहीं सकता। सही।
तो ये एक चीज़ है। अच्छा, फिर क्या होता, नहीं कर पाता तो कोलैप्स कर जाता है। और as an family, as a parent, as a teacher, as a siblings, मैं बाकियों को मशवरा दूंगा आपके प्लेटफॉर्म से कि प्लीज इतना एक्सपेक्टेशंस का बर्डन नहीं डालें यार, he is also human.
कोलैप्स कर जाएगा। सही। बाज़ औक़ात होता क्या है कि मतलब इतना ज़्यादा आदमी प्रेशराइज हो जाता है कि सुसाइड तक के जो है ना अटेम्प्ट्स करता है, क्योंकि वो लग रहा है कि घर वालों की ख्वाहिशें पूरी नहीं हो पा रही हैं, मतलब भरे पड़े हैं।
कितने वाक़यात हैं ना, बिल्कुल।
और कई सारे तो इतने ज़्यादा स्ट्रेस ले लेते हैं और फिर मतलब नई नई चीज़ें होने लगती हैं और फिर वो जो करना भी है ना वो भी नहीं कर पाते हैं।
उससे क्या होता है, इनका ओवरऑल confidence डाउन हो जाता है, उसको उसका इम्पैक्ट होता है उनकी लाइफ में।
हम्म।
मतलब बंदा ना एक्सपेक्टेशंस पूरी नहीं कर पा रहा, वैसे ही चिड़चिड़ा हो रखा है, अब जो उसको आता है ना वो भी नहीं कर पाता। एक आदमी मेंटली तौर पर डिस्टर्ब होना, तो गाड़ी चलाए ना तो बहुत अच्छा गाड़ी चलाने वाला भी गड़बड़ कर देता है, Because उसका confidence ठक करके गिर चुका है।
सही। गिर चुका है।
आप बहुत अच्छे नात ख्वां हो फॉर एग्जाम्पल, और कहीं किसी वजह से आपका confidence गिर गया, आप नहीं परफॉर्म कर पाओगे, हाथ कांपने लग जाते हैं।
हम्म। हाथ कांपने लगते हैं बाज़ औक़ात, ऐसे ही होता है।
तो it's all about the environment you are being in.
हम्म।
तो एज एन पेरेंट मैंने जैसे कहा, एज एन सोसाइटी, हमें दूसरों पर इतना लोड नहीं डालना चाहिए एक्सपेक्टेशंस का कि सामने वाला गिर जाए। एक्सपेक्ट करें लेकिन अंडर सर्टेन लिमिटेशंस, और एक्सपेक्टेशंस भी आप अपनी वाली ना डालें उस पर कि मैं चाहता हूं ये करो,
सही।
this is not right word.
ये देखें कि ये क्या कर सकता है।
हाँ, मैं आपको बताऊं, मेरे चूंकि स्टूडेंट से इंटरेक्शंस हैं,
हम्म।
तो एक लड़का आया कोडिंग में, ही is just brilliant.
अच्छा।
हाँ, कोडिंग में ब्रिलियंट है, बट अब्बा कहते हैं you, I want you to become doctor.
<laughs> कितनी डिफरेंट।
तो भैया वो क्या, वो हाँ कहानी क्या होगी मालूम बापू, अल्टीमेटली कि वो कलिंगड़ बन जाएगा आम के शेप पे।
<laughs>
Getting my point और नॉट? वो कलिंगड़ रहेगा आम के शेप में।
राइट। ये तो वही बात हो गई कि ना मछली से कहें उड़ो, मछली कैसे उड़ेगी?
हाँ, ये मिसाल अक्सर मैं अपने बयानात में देते रहता हूँ जी।
जी, आपकी मिसाल है।
मतलब आपने उसको आम बनाने का बोला, वो लेकिन कलिंगड़ है। कलिंगड़ मतलब वाटरमेलन, वो कलिंगड़ है, तो आम का शेप हो जाएगा लेकिन कलिंगड़ हो जाएगा। डॉक्टर बनेगा, अंदर भी जाकर वो कोडिंग ही कर रहा हो, किडनी का ऑपरेशन करना है, पता नहीं तो वो कुछ और निकाल के ले आ ले आवे।
कुछ और निकाल के लिए।
अब उसको कोडिंग करवाते हो सकता है शूट कर जाता दुनिया में आगे, वो shoot as in career grow कर जाता, बहुत अच्छा परफॉर्म करता।
हाँ।
तो you need to check कि सबके अंदर कुछ ना कुछ है और उसको उस हिसाब से एक्सपेक्ट करें आप।
हमें मतलब देखना चाहिए कि हम ये बच्चा, ये बंदा, ये क्या कर सकता है, इसके अंदर क्या चीज़ की खासियत है।
Exactly
अब वो आपने <laughs> कोडिंग का बताया, डॉक्टर कितनी डिफरेंट फील्ड है।
अब ज़ाहिर सी बात है, ऐसे और कितने वाक़यात होंगे। अच्छा, इसमें एक और बहुत बड़ा गैप है जो, हाँ, वो यही है कि बच्चा या एज एन एडल्ट कई बार पेरेंट जो है ना उसके या टीचर या उसके पीयर्स उसके साथ बैठ के वन टू वन टॉक नहीं करते।
अच्छा, क्या वो? हम्म। हम्म। सही है।
भाई मेरा बेटा है, मैं बोल रहा हूँ कि तू डॉक्टर बन, तुम बैठ के बात तो कर लो, उसको बनना क्या है।
काउंसलिंग का जो है ना वो है नहीं, हम अपनी चीज़ें थोप रहे होते हैं।
हम्म।
हम ये देख रहे होते हैं कि सामने वाले की क्या कैफियत है या क्या करना चाहता है, उसका इंटरेस्ट किस चीज़ में है। थोप थोप के उसको बना रहे होते हैं, बनना कुछ चाह रहा होता है, बन कुछ जाता है, हम कुछ और चाह रहे होते हैं और बन के कुछ और निकल आता है। चीज़ें जो है ना वो फिर सही होती नहीं है।
जाहिर है कि ये भी confidence लो करने वाली चीज़ है।
सही। अच्छा, ये भी है एक कि चाइल्डहुड यानी बचपन में या बंदा बड़ा हो तो इसमें क्या पेरेंट्स का रोल होता है इनके confidence को बूस्टअप करने में या लो करने में, इनका क्या किरदार होता है और क्या होना चाहिए, असल में होना क्या चाहिए?
देखिए, एज एन चाइल्ड जब आपका बच्चा परफॉर्म नहीं कर पा रहा है तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको ये देखना चाहिए कि प्रॉब्लम कहाँ है, प्रॉब्लम आइडेंटिफाई की जाए, उसके साथ बैठकर और अच्छे नर्म अंदाज में, कि जो तासीर नरमी में है वो तासीर गर्मी में नहीं।
हम्म। क्या बात है, वाह।
आप गर्म होकर किसी को समझाएंगे, you won't get result out of it.
गर्म चीज़ें क्या होती है, वो ऊपर की तरफ भागती हैं, बाहर जाती हैं, और ठंडी चीज़ें क्या होती हैं, बैठती हैं, नीचे की तरफ जाती हैं।
हम्म, नरमी में आफियत ज़्यादा है।
सही।
गर्म होकर आप बच्चा सम, बच्चे को समझाएंगे हाथ से निकल जाएगा, ऐसा ही।
निकल जाएगा। सही है। तो अब क्या स्टेप्स होने चाहिए जिनको हम फॉलो करें और एक परफेक्ट चीज़ कर सकें, confidence भी हमारा लो ना हो और हम जो कर सकते हैं हम अपनी एक लेवल तक वो चीज़ों को कर सकें, उसके लिए क्या चीज़ को फॉलो करो, कोई स्ट्रक्चर अगर आप बता दें।
देखें, low confidence या लो self esteem, इसको दूर करने के लिए दो तीन बातें मैं मोटी मोटी बयान कर सकता हूँ और उसमें बहुत ब्रॉड है वो बातें।
हम्म। ओके। हम्म।
जैसे पहली तो मैं रखूँगा पहले पायदान पर कि be kind to yourself भैया, अपने आप से थोड़ा सी अच्छे हो जाओ।
सही है।
इतना अपने आप को क्यों कोस रहे हो?
सेल्फ लव जिसको बोलते हैं।
हाँ, हार्ट अटैक आ जाएगा तुमको, दिक्कत हो जाएगी, ब्रेन हेमरेज हो जाएगा, इतना अपने आप से बातें कर रहे हो, निगेटिव बातें करो तो बी काइंड, हाँ, be kind to yourself.
सही है। लाइफ एंजॉय करें।
Enjoy करने से मुराद मेरी यहाँ यही है कि यार फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग, आप अपने साथ काइंड नहीं हो तो आप कैसे परफॉर्म करोगे?
कैसे परफॉर्म,
दुनिया का तो छोड़ दो, तुम अपने आप से तो अच्छी बातें करो।
सही।
अच्छा, फिर इसमें दूसरी चीज़ मैं आपको अर्ज करूँगा कि देखो, confidence लो तब होता है जब इंसान कहीं परफॉर्म नहीं कर पाता।
हम्म।
तो क्या होता है, हम जब तक अपनी वीकनेसेस और स्ट्रेंथ्स को नहीं जानते तब तक हम परफॉर्म नहीं कर सकते। तो सेकेंड I would say कि write down your weaknesses and strengths, कि मेरी कमजोरी कहाँ है और मेरी मजबूती कहाँ है।
हम्म।
मजबूती को और मजबूत करते चले जाएं और वीकनेसेस के लिए प्लान बनाएं। For example, someone is going for interview and he believes that he cannot speak English fluently, उसके लिए उसका confidence अगर कम है तो मेरे भैया तू confidence कम करके घर में कहाँ बैठा है, अंग्रेजी सीख, ठीक है ना।
हम्म। हम्म।
You need to start doing things, you need to plan things accordingly to make sure that your weaknesses are out of boundary.
ठीक है, शुरुआत करनी सही है, शुरुआत करनी पड़ेगी।
शुरुआत करनी पड़ेगी,
बस सोचते रहेंगे, प्लान करते रहेंगे, एग्जीक्यूट कब करेंगे?
ऐसा ही है। फिर इसमें तीसरा मैं जो कहूँगा वो ये है कि आप अपने आप को एक टाइम पर एक हदफ दें, एक टारगेट दें, एक, हाँ, एक टास्क दें।
वन।
चालीस चीज़ें एक साथ करना ये तो फिर ठीक है, जिन्नाती हो तुम।
<laughs> सही है,
देखो एक टाइम पर एक आदमी he can focus on one thing.
One thing.
मतलब आप मान लो मैथ्स कर रहे हो, मैथ्स का पेपर लगा रहे हो, आप बोले एक हाथ से मैथ्स लगाऊंगा एक हाथ से फिजिक्स लगाऊंगा तो कुछ नहीं लगेगा, ठीक है।
हम्म।
Your skills could be very good when you are only focusing on maths at a time, and then after completing maths you are going on physics. तो क्या होता है, इसकी confidence बढ़ जाता है। अब तुम यहाँ आधा सा मैथ्स का लगा रहे हो, आधा फिजिक्स का, बोलो दोनों में आंसर नहीं आता, मेरे को दोनों नहीं आता। भैया पहले मैथ्स वाला लगा ले सुकून से, फिर फिजिक्स वाला लगाना।
हम्म।
तो यूं जो है ना एक बैलेंस बनता चला जाता है। तो मेरा ख्याल है ये दो तीन बातों पर अगर मोटा मोटा कोई अमल कर ले तो बहुत सारी चीज़ें। हाँ, लेकिन एक इंपॉर्टेंट और इसमें ऐड करना चाहूँगा मैं कि यार नेगेटिव थॉट और नेगेटिव पीपल से दूर हो जाओ। They are good for nothing, मेरे स्टेटमेंट है, for negative people they are good for nothing. If someone you see is speaking negative, दुआ सलाम रखो दूर से, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह, <laughs> उससे ज़्यादा दूरी रखो तो ज़्यादा अच्छा है।
पास ही नहीं आने थे।
It will be good for you and for your future as well.
लेकिन कुछ लोग कहते हैं ना कि भाई आपकी कमियां जो है ना वो बताते हैं हम, और इसके ज़रिए जो है ना आप अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हैं।
Negative thoughts deliver करना और कमियां डिलीवर करना दोनों में फ़र्क है।
अच्छा।
भाई देखें, एज अ टीचर मैं किसी बच्चे की कमज़ोरी बताऊं तो यूं चुमकार कर, बेटा माशाल्लाह आपने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, लेकिन ये जो आपने कैलकुलेशन की है, इस कैलकुलेशन को अगर इस तरह करते हैं ना तो और अच्छा हो सकता।
हम्म। हम्म।
तो दिस इज समथिंग कि यार he is not pointing fingers to towards me कि तुम्हारा जख्म है।
हम्म।
So please don't be like that monkey. वो स्टोरी है ना कि मंकी गया, मेरे को कट गया है, तो दूसरे मंकी ने बोला ओ हो हो कट गया, तीसरे ने बोला ओ कट गया, तो वो कैंसर बन गया। सो, क्या है कि नेगेटिव थॉट्स अलग हैं और इंसान की कमजोरियां बयान करना अलग। नेगेटिव थॉट्स मतलब यू तेरे को आता ही नहीं भैया, you can't do it. Teacher आए, from morning itself you are doing this calculation and you are not good enough to do this calculation, you are good for nothing.
You are going to fail, negative thoughts.
हम्म।
बेटा you have been trying very well, but I guess यहाँ पर प्रॉब्लम है, let's solve together. This is, आप उसको एहसास दिलवा रहे हैं, उसको सिखा रहे हैं। तो दो चीज़ों में फ़र्क है,
सही है। यू कैन और यू कांट में बहुत बहुत बड़ा डिफरेंस है।
बहुत फ़र्क है, बहुत फ़र्क।
सही है। माशाअल्लाह, बहुत अच्छे तरीके से आपने समझाया। उम्मीद है कि हमारे व्यूअर्स जो हैं और हमारे यंगस्टर जो हैं, काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। आपने जिस अंदाज़ में समझाया माशाअल्लाह, अल्लाह तबारक ताला कबूल फ़रमाए। और इन चीज़ों को जो फॉलो करेंगे, जो लास्ट में आपने बताया ना, रूल्स बताए, तो मुझे नहीं लगता कि फिर किसी को low confidence होगा।
देखो भैया, मैं रूल्स वूल्स नहीं बता सकता, दिस इज जस्ट जनरल एक अंडरस्टैंडिंग है।
नहीं, एक चीज़ है अंडरस्टैंड।
क्योंकि अभी अभी यंगस्टर्स को आप दिखाओगे ये सिलसिला, I am also young अल्हम्दुलिल्लाह, जस्ट फॉर योर इन्फॉर्मेशन। तो अब मुद्दा ये है कि जनरल चीज़ें हैं और मुझे ऐसा लगता है कि इसको ब्रॉडली अगर फॉलो कर लें, हम देखो बहुत कुछ पढ़ते हैं, बहुत कुछ थियरी समझते हैं, बट फॉलो कम करते हैं।
हम्म।
मैं एक मशवरा आपके ज़रिए यंगस्टर्स को देना चाहूँगा।
बिल्कुल।
कई बार हम पढ़ते बहुत कुछ हैं, सुनते बहुत कुछ हैं, कई सारी चीज़ें हमें बहुत अच्छी लगती हैं और हमें ये लगता है, हम कमेंट भी करते हैं कि बहुत ज़बरदस्त है, बहुत शानदार है, ये भी कर लेना, but this time make sure कि आप एक स्टेप ऊपर जाएं, start implementing things in your life, practice करना शुरू करें, इसको अपनी लाइफ में लेकर आए तो मुझे लगता है ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा।
इंशाअल्लाह, बिल्कुल सही कहा आपने। आपकी बात मैं एक शेर के साथ मुकम्मल करना चाहूँगा।
हम्म,
है फ़लाह कामरानी नरमी और आसानी में, हर बना काम बिगड़ जाता है नादानी में।
क्या बात है, जाता है नादानी में, सुभान अल्लाह, बहुत कमाल की बात आपने कही।
बहुत शुक्रिया आपका, जज़ाकल्लाह। इंशाअल्लाह फिर हाज़िर होंगे अगले एपिसोड में एक नए टॉपिक के साथ इंशाअल्लाह।
इंशाअल्लाह।